नमस्कार मैं हूँ सोनिया और आप देख रहे हैं कारिक्रम आध्यात में ज्यान चर्चा तो आईए शुरुआत करते हैं कारिक्रम की और जानते हैं विचार जगत गुरु तत्वदर्शी संत राम पाल जी महराज बनाम परंपूजे संत महामंड लेश्वर स्वामी ज्ञाननच जी के विचार महराज जी आपसे यहां ये भी जाना चाहेंगे कि गीता जी के अध्याय 4 के श्लोक नंबर 34 में तत्व दर्शी संत से तत्व ज्यान समझने के लिए कहा है वो तत्व दर्शी संत कौन है तता उसकी पहचान क्या है ये बड़ा गहरा और कुछ-कुछ जटली सा प्रशन है इस श्लोक बहुत महत्तोपूर्ण है और भगवान शिरकृष्ण के बड़ी सीधी प्रेड़ना है इस श्लोक में टद्विधी प्रणिपातेन परिपरशनेन सेव्या उपदेख शन्तिते ज्यानम ज्यानिनस तत्व दर्शिना भगवान ने कहा उस ज्यान की प्राप्ते के लिए तो तत्तो दर्शी महापुरुष का आश्रे ले एक बात तो ये है कि भगवान कृष्ण सरव ज्यान संपन है तत्तो दर्शी महापुरुष वो है जिन्होंने उस तत्तो का साक्षात कर लिया है तत्यो स्वेम परमात्मा हैं स्वेम परमात्मा शिरक्रिष्ण हैं शिरक्रिष्णी ये बाणी बोल रहे हैं लेकिन फिर भी परमप्रा का निर्वाह कर रहे हैं कि महापुर्शों के द्वारा ये ग्यान मिलेगा गुरु परमप्रा से ये ग्यान मिलेगा तुझे तत्तु दर्शी की बात है वो बात है कि जो परमात्म तत्त्त सब के भीतर है जो चेतन तत्त सब के भीतर है जिसने उस तत्त से एक रुपता कर लिए है जो किवल जड़ता में नहीं जी रहा है जो किवल बाहर के आकरशनों में नहीं जी रहा है अंदर उस इश्वरिय भाव की प्रियता में जी रहा है वही तत्त दर्शे है जिसके लिए इस्थितियां अनकूल प्रतिकूल सम्ह हैं जिसके भीतर अपेक्षा नहीं है और मिल गया तो यद रिच्छाला उस संतुष्टा मिल गया तो उसका प्रसाद मान करके स्विकार है और उसका प्रसाद मान कर बांटा जा रहा है तो यह स्थितिय जो ऐसे है और जहां तक पहचान की बात है कैसे पहचाने देखो पहचान तो जब हम कहीं बैठेंगे तो पहचान हो जाती है जिसकी सन्निधी इश्वर की और आकरशित करे यदि हमारे मन की जिग्यासा है तो उस महापुरुष का भाव हमें इश्वर ये भाव की और प्रेजित करता हुआ दिखेगा उस महापुरुष की सन्निधी से हमारे फीतर की बुराईयों का दमन होता दिखेगा फीतर की अच्छाईयां प्रगट होती दिखेंगे और हमें भी लगेगा कि इस महापुरुष की इस्थिति, आनन, सहज़ता हमें भी उस दिव्यता की और उस तक्तो की औरा करशित करती हुँ दिखेंगे पहचान तो सन्निधी से सुता होने लगती है बाहर रूप में हम कहें तो बाहर रूप में लक्षन, बाहर वेशबुशा पहचान नहीं है बाहर का कोई लक्षन पहचान नहीं है पहचान तो अंदर की अवस्था ही है जो गीता ने इस्थित प्रग्य की रूप में कही कि संसार में रह रहा है लेकिन संसार की चाह नहीं है, संसार में रह रहा है लेकिन अनकूल प्रतिकूल प्रसितियों में अपने आपको सम रखे हुए है जो मिल गया जैसा है उसमें संतुष्ट है, परसन है ऐसे ठेरू लक्षन गीताने बताएं तो ये थे स्वामी ज्याननंजी के विचार और आएए अब जानते हैं जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के विचार डंडवतम गोबिंद गुरू बंदू अविजन सोए पहले बहे परणाम तिन नमजु आगे वोए गीता जी धायर नमबर पंदरा के एक से लेकर है चार तक सफष्ट किया है उपर को जड़वाला वो तो परमक्सर ब्रम है और नीचे को तिन नुग रुपी साखा वाला उटा लटका संसारुपी वरक से है और जो संत इसके सभी विभाग बता देगा सै वेदवित वेद के परमेशवर कबीर जी ने ये पूरन परमातमा है और इसका वेद गवाह है और वो ही इथारत ग्यान परचार करते हैं अपने पुन्नातमाओ ग्यान से तरप्त करते हैं प्रमिश्वर्ण श्रस पहले कवीर देव जी ने आकर कहा था कि अक्सर प्रुष एक पेड़ है निर दिन्वा की डार और तिन्नो देवा साखा है ये पात रूप संसार ये देखी गए ये उल्टा लटका संसार रुपी बर्क से ये तनात इसका अक्सर प्रुष कहो और प्रुष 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 प्रु अक्सर पुरुष ये तो तना है और इसकी मान लेजी ये डार है सरपुरुष और ये तिन्नो देवा साखा है रजगुन परमा सद्कुन विशुन तनुड जियो शिर जी और पात रुप संसार ये परमेश्वर कभीर जी की वाणी है कबिर अक्सर पुरुष एक पेड़ है निरंदन यानि सरपुरुष को निरंदन भी कहते हैं उसकी डार और तिन्नो देवा रजगुड़ु परमासद कुन विश्भुता मुटशी हुई इस परमेश्वर ने पहली बता था यह पूर्न प्रमात्मा जो है यह प्रोक्स है यह प्रमक्सर प्रम यह जड़ है ऊपर को जड़ वाला नीचे को तीनों गुंड रुपी साखा वाला ओहु यह उटा लटका हुआ संसार रुपी व्रक्षे है जो संतिस के सभी भी भागों तुसे सहित बता देगा। 9.ज़ क्या है, तना क्या है, डार क्या है, साखा क्या है। परमेश्वर के उस परमपत की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद फिर सादक लोट के फिर कभी संसार मन याता और जिस परमेश्वर न सौरे ब्रवन्नों की रचना की है और मैं भी उसी की सरन हूँ उसी की पूजा करनी चाहिए अपने आत्मों गीता जी अध्याय नमर आठ के सलोक नमर एक मैं अरदुन ने पूछा के परभू आपने जो गीता जी अध्याय नमर साथ के सलोक नमर उनतीस में कहा है के मेरे इस ग्यान को आश्रे करके उस तत्व दरसी संत की खोज करो गीता जिद्ध है नमबर 4 के सलोक नमबर 34 में कहा है तत्व दर्शी संत से वो तत्व ग्यान सुनो समझो उस प्रमातम तत्व के बारे में वो तत्व दर्शी संत बताएंगे जिन्होंने वो तत्व दर्शी संत मिल गया उन्होंने सारे ज्यातम ग्यान को समझा और सभी कर्मों से प्रिचित हुआ और वो तत्वर्म से प्रिचित हुआ फिर वो जरा और मरन से मुक्ती के लिए ही छुटकारे के लिए ही वो साधना यतन करता है प्रियतन करता है वो इस संसार की किसी वस्तो की डिमाट नहीं करता वो ततब्रम को जान लेता है तो यहां गीता जी देनोर 8 के शलोक नमबर 1 में अर्धुन ने पूछा किम ततब्रम वो ततब्रम क्या है जिसके जान कर फिर कुछ किसी वस्तू कर जानना किसी वस्तू की डिमाड नहीं करता जरा और मरनसे मुक्स प्राप्ति ही चाहता है तो वो किम्तत ब्रम अब गीता ग्यान दाता आठ में जाये के तीसरे सलोक में उतर देता है कि वो परम अक्सर ब्रम है वो परम अक्सर ब्रम है वो गीता ग्यान दाता से अलग है अब एक सरपुर्ष एक अक्सर पुर्ष एक परमक सर्पुरुष ये तीन परभू है सर्पुरुष तो ये काल है जो श्री विर्मा, श्री विष्णो, श्री शिव जी के पिता जी है और इस विर्मा, विष्णो महिस जी की माता दुर्गा है अब यहां गीता अज्धाय नमबर 15 के सलोक नमबर 1 से लेकर 4 तक क्या बता है कि उस तत्व दर्सी संत की पैचान बताई है जिसके विशे में गीता जी अज्धाय नमबर 4 के सलोक नमबर 34 में वरनन है यहां सबस्ट किया है कि ऊपर को जड़ वाला, नीचे को तीनों गुन रुपी साखा वाला यह उल्टा लटका हुआ संसा रुपी वरक्स है और जो संत इसके सभी भी भाग बता देगा पत्ते कौन है, जड़ कौन है, तना कौन है और ड़ कौन है, साखाए कौन है, पत्ते क्या है से वेद विद, वो वेद के तात पर ये को जानने वाला है और तात वो तत्त्व दर्शी सांत है परमेशवर स्वेम आते हैं सत्वगान को बताने के लिए कवीर देव जुलाहा कवीर रूप में परगठ हुए थे सैसरीर आये थे, कमल के फूल पर एक बाशी सु रूप धार्न किया था सन तेरा सो अठाणुए में और आकर के एक निरो नीमा नामक जुलाहे नी संतान दमपत्ती उनको वहां से ले गए थे और धीरे धीरे लिला में बड़े होते रहे पांत वर्स की आयू से ही इस ग्यान का परतार सुप पराहरम कर दिया था तो परमेश्वर ने कहा था अक्सर पुरु से एक पेड़ा निर्जनवा की डार और तिन्नों देवा साखा है ये पात रूप संसा श्री मद भगवत गीता अज्धाय नमबर पंदरा के सलोक नमबर एक से चार और सलोक 16 और 17 में जो विशेश विवन दिया है उसको समझने के लिए इस संसार रुपी वर्क्स को आप देखिएगा चेतर आसानी से समझ माईगा फिर ये संसार रुपी उल्टा लटका हुआ वर्क्स समझो प्रमेश्वर ने समय बता है कि अक्सर पुरुष एक पेड़ है और सर पुरुष इसके डार समझो काल ब्रहम समझो इसको कुछ भी कहो ये इसके इसी के प्रयावाची नाम है शर पुरुष काल ब्रहम इसको ब्रहम शर पुरुष भी कहते हैं शर पुरुष ये तो डार सम जो इसनसा रुपी वरक्स की और तीनों देवा रजगुन बिर्मा, सत्गुन विशनु, तमगुन शिवजी रजगुन बिर्मा जी, सत्गुन विशनु जी, तमगुन शिवजी ये तो साखाएं हैं और हम यहां पात रूप सनसा अब इस आस्या को समझने के लिए अब ये गुप्त कौन है, ये जड़ कौन है, ये परमक्सर ब्रहम है परमक्सर पुरुस कहो, परमक्सर ब्रहम कहो या पूर्ण ब्रहम या परमेश्वर कहो, परमक्सर ब्रहम कहो स्लोक नमर 16 और 17 में ये कंसेट बिलकुल कलियर है तीन भगवान है एक तो परमक्सर ब्रहम यानि परमक्सर पुरुष को हो परमक्सर ब्रहम को हो ये तो जड़ है पूरे समसार रुपी वरक्स की यहीं से सब को उत्पती होती है पर यहीं से सब को आहर मिलता है सब का धारन पुरुष लिए करता है तना जो जमीन से बाहर दीखता है उसको अकसर पुरुष पर ब्रहम भी कहते है और उसके फिर एक डार है वो सर पुरुष है ये ब्रहम है जो गीता बोल रहा है और तीनो देवा रजगुन और भरमा, सबगुन विश्मु तमगुन शिव जी ये साखा है और हम पात रूप सल्सा अब रजगुन ब्रमा है सबगुन विश्मु तमगुन शिव जी ये भी कंसेप्ट यह कलिएर होना चाहिए तब जा करके हमारे ये अर्दे में समावगा ये ग्यान तत्व ग्यान क्योंकि आज तक हमने लोकवेद सुना है दंतकथा सुनी है गीता जी का अनुवाद भी हमने गल्द पड़ा है ये देखिएगा मारकंडे पुराण सचीतर मोटा टाइब केवल हिंदी गीता प्रैस गुरुपुर से परकासित है और इसके ये परकासिक मुदरक गीता प्रैस गुरुपुर इसके एक सो तेईस प्रिष्ट पर आप देखिएगा 122-123 प्रिष्ट पर संग्सिप्थ मारकंडे पुराण ये है क्रोक्ष्टू कीने कहा भगवन यह सारे यही बता रहे हैं इस तरह' श्वंभु प्रमात्मा की तीन अवस्थाएं होती हैं रजोगुन परदान बर्मा, तमुगुन परदान रूदर और सतोगुन परदान विष्वपालक विश्नुजी हैं यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण है, सप्रस्ट हो गया, यही तीन देवता हैं और यही तीन गुण है, रत गुण को हो, सत गुण को हो, यह तीन गुण को हो, यह तीन गुण को हो, और देखिये गाए, श्री मत देवी भागो थींदिस, ठीकासित भाग एक, यह कहां से परकासित है, अथ देवी भागवतम सब्हास ठीकंँ सेमात्यं, खेमरा स्रेकर सन्दास परकाषन बंबई चार, इसके हम तीसरे भाग पर आते हैं, तीसरे सकंद में, यह देखेगा, ओ कि अठ स्रीमत देवी भागवते भासा ठीका युकते, तिर्थी ए सकंद प्रारमते, इसके ए ग्यारा पर और यहां देखिएगा अध्याए पांच तीसरा सकन्द इसका आठमा सलोग हे मात है संकर भगवान बोलें सिव जी हे मात है यदि हमारे उपर सदा आप दया युक्त हो तो हम को तमोगुण में किस परकार पर धान किया है बिर्मा रजोगुण और हरी सतोगुण युक्त क्यों किये फिर देखिएगा अब हम संस्कर्ज पढ़ेंगे ये सातमा समाप्त वा आठमा सलोग यदी दया दर्मना नस्दा पी के कथम एहम वहीताच है संकर भगवान करे है किस परकार मैं बना दिया तमोगुण है तमोगुण है कमल से उत्पन होने वाले बिर्मा क को आपने रज़ोगुण संभव को रज़ोगुण उत्पन कर दिया सुवी तक कि मूद सतोगुण हरी और किस परकार आपने विश्ण जी को सतोगुण उड़ा दियती सिधम रज़गुण बिर्मा सत्गुण विश्णू तमगुण शिवची और मारकन ने पुरान में यही तीन देवता हैं आप स्विम पड़ा और यही तीन गुण है रज़गुण बिर्मा सत्गुण विश्णू तमगुण शिवची अब सिरी मद्भगुद गीता जी अध्याय नंबर पंदरा के स्लोक नंबर एक से लेकर चार को समझना अतियासान हो जागा है यह स्लोक नंबर एक में आदी पुरुष परमेश्वर मूल वाले उर्धव मूलम अधै साखम अस्वतम प्राहु अव्यम चंदासी यस्य प्रणानी ये तम वेद से वेद वित उपर को जड़वाला अधै साखम नीचे को साखा वाला ये संसा रुपी ये अविनासी पीपल का वरक्स है और चंदासी यस्य प्रणानी इसके पत्ते जैसे उपर को जड़ साखा और पत्ते आदी जो चंद हैं भाग हैं विभाग हैं ये तम वेद जो इसको जानता है से वेद वित वो तत्वदर सी संथ है अधै पुरुष परमेश्वर मूल वाले अधै साखम इन्हों यहां गल्द किया है बर्मारूब साखा मुख्य साखा वाले यह गल्द किया है यह अधै माने नीचे होना चाहिए देखो यहां इसी के पंदर में जाय के दूसरे सलोक में अधै माने नीचे किया है अधै माने नीचे अधै माने नीचे तो यहां भी अधै माने अधै साखम अध्य माने नीचे को साखा वाला आधी पुरुष परमेशर मूल वाले अध्य माने नीचे को साखा वाला ये संसार उपी पीपल के वरक्ष को विनासी कहते हैं वेद जिसके पत्ते कहे गए हैं उस संसार रूप संसार रूप वरक्ष को जो पुरुष जो साथ जो व्यक्ति मुल सहीत तत्व से जानता है जड़तें लेकर पत्तों तक बता देगा सै वेद विद वहेद के तातपड़ी को जानने वाला है वो तत्व दर्शी संत है अब यहां दूसरे हम कहा है, उस संसार वरक्स की तीनो गुन रूप रज गुन बर्मा, सद गुन विशन, तम गुन शिव जी रूपी तीनो साखाए हैं, विशे परवाला साखा, विशे विकारों वाली ये तीनो साखाए हैं, नीचे और उपर फैली हुई है, शर्वतर नही ये गल्द लिखा है, उर्धोवा ने उपर फैली है, मुनस लोक में कर्मो अनुसर बांधने वाली हैं, तीनो बर्मा विशनो में हैं, कर्मा नुसर सब को यहां बांधे रहते हैं, अपने कर्मा नुसर उनको ये सब देते रहते हैं, नीचे और उपर व्यापत हैं, नीचे सार वरक्स का शरूप जैसा कहा है, वैसा यहां विचारकाल में नहीं है, नहीं पाया जाता है, यहां विचारकाल वाने के तेरे मेरे इस गीता जी के डिस्कसन में मैं नहीं बता पाऊंगा, यहां नहीं मैं नहीं बता सकता है संसारुपी वरक्स के सभी विभागों को नहीं इसलिए गीता जी देह नुमर 4 के स्लोक नुमर 34 में कहा कि उत्तवदर्सी संथ बताएगा ने इसका आधी है और ने इसका आन्त है और ने इसकी अच्छी परकारस्थिती है इसलिए इस सो विरुड मूलम अती दर्ड मूल वाले ये गलत लिखा है यानि मूल यानि पूर्न परमातमा और उसका लोग तो अविनासी लोग है वो कभी नश्ट नहीं होता इसलिए अती दर्ड मूल वाले इस संसार रुपी पीपल के वर्क्स को असंख संस्त्रेण इन्हों वेरा गृप संस्त्र दौरा काटकर नहीं तत्व ज्यान प्रुपी संस्त्र दौरा काटकर वैंनि ओसको संंख कर जब तत्व दर्ड के संस्त मिल जा उसके अब चौ तथा सलोका पंदर में जाए एमनि लोग उसके पास्ट उस परण पढ़ु प्रमेशवर को भरी संसार वरस की परवर्ती विस्तार को प्राफ्ट हुई है और उसी आदी पुरुष नाराण के मैसरन हूँ इस परकार दर निस्जे करके उस परमेश्वर का मनन और निदी धासन करना चाहिए अपने अत्मों ये सबस्ट हो गया कि गीता ग्यान दाता को भी पूरुण ग्यान नहीं है इसने सबस्ट करके छोड़ दिया कि उपर को जड़वाला नीचे को तीनों गुन रुपी साखा वाला और गीता जे देह नमर चायर के सलोक नमर चौन तीस ने बताया कि उस तत्व ग्यान को तत्व दर्सी संत बताएगा गीता ग्यान दाता उस ग्यान को नहीं जानता तो उसके लिए परमात्मा खुज आये थे आज से सथ सो वर्स पहले परमेश्वर ने स्वयम बता था अक्सर पूर से एक पेड़ है नरंदनवा की डार और तिन्नो देवा साखा है ये पात रूप संसाथ अब इसमें ये भी सफ़ष्ट किया है गीता ग्यान दाता कहता है कि तत्व दर्सी संत मिलने के पस्चाथ इस उलजी हुई गुथी को समझ कर उसके पस्चाथ परमेश्वर के उस परमपद की खोज करने चाहिए जहां जाने के बाद फिर लोटकर कभी संसार मानी आते है उनका जनम मरतू कभी नहीं होता वो है वास्तम परमगती जो गीता ग्यान दाता से कोई और परमेश्वर है और उस संत बताएगा तो पुन्यातमो यहां गीता ग्यान दाता इसलिए गीता जे दहर नमर साथ के सलोक नमर अठारा में अपनी गती को अनुतमाम अती गटिया कहता है कती वर्थ है क्योंकि जनम मरतू कहता मेरी भी रहेगी और सादक की भी रहेगी ब्रहम लोक में पहुंच जाएगा मेरे ओव नाम के जाबते है और ब्रहम लोक में गए हुए विप्रानी फिर वापस जनम मरतू माते है इसलिए गीता ग्यान दाता ब्रहम श्री करसन में बोल रहा है यह खुद करा कि मेरी जो सादना है वो अती अनूतम है वेर्थ है वो गटिया है इसलिए गीता जिदा है नमर पंदरा के सलोक नमर एक से चार में कहा है कि उसके पस्ता तुस प्रम्पद प्रमेश्वर की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद फिर लोड कर सादक कभी सलोक वापस नहीं आते है उनकी जनमर तो नहीं होती है पूरण मौक्स प्राप्त होता है और कहता है पूरण रूप से सक्षी सर्दा से उसी की सादना करो गीता गयान दाता कहता है अब गीता जी अध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् तना तना और तने का आगे एक मोटी डार निकलती है वो सरपुरुष आगे तीननों देवा साखारज गुन बर्मा सत्गुन विश्वन तमगुन शिवजी और मूल भगवान जो हो परम अक्सर बर्म है जिससे सब का धार्न पोशन होता है गीता जिद्ध है नंबर 15 के स्लोक नंबर 16 और 17 में तीन पुर्शों की तीन प्रभुवों की जानकारिय है यह देखिएगा अध्याय नंबर 15 और शिलोक नंबर यह 16 देखिए शिरीमत भगुत गीता दिवव इमव पुर्शव लोके शर्च अक्ष्रह एव चे सर्शर्वानी भूतानी कटुस्त अक्ष्रह इस लोक में पर्च्वी वाले लोक बोले जाते हैं तो साथ संग बर्मांड इसके अक्षर पुर्श के और 21 बर्मांड सर्व पुर्श के इससे पहले थोड़ा चीतर दिखाते आपको अब देखिएगा यह एक बर्मांड का लगू चीतर है इसमें क्या सब्स्ता है यह बर्शिव जी का लोग यह बर्मांड जी का लोग यह विश्व जी का अपनी राजदानिया है यह स्वर्ग लोग और नर्क लोग यह धर्मराय का लोग है यह एक मान सरूर है यह पर और यह है वो बर्मांड लोग यह इतना बर्म लोग है अब जैसे तो बर्मांड करते हैं वो यहां इस ब्रहम लोग में पहुंच जाते हैं इसने यहां तीन नकली स्थान बना रहा हैं महाइंदर काद्वी नकली सत लोग नकली अलग लोग नकली अगम लोग और नकली अनामी लोग यह सारा ब्रहम लोग कहलाता इतना यह देखिए और यह स्वम इसने तीन गुप सथान बना रहा है एक सथान पर यह स्वम बिर्माजी का रूप धान करके रहता है और दुर्गा इसकी पत्नी है उसको यह शावत्री रूप में रखता है यह रजोगुण पर धान अक्षेतर है ये एक सतोगुन प्रधान अक्षेतर है जिसमे यस्वम विश्वन रूप धान करके रहता है और दुर्गा को लक्समी रूप धान कराके यहां रहता है इनके दोनों के सृष्टी करम से जो पुत रुट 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 र सामरेता है इन दोनों के सनयोग से जो पुत्र उत्पन होता है भो Automatically सभाविक तमोगुन हो जाता है और उसका नाम ये सीव रख देते हैं सत उत्र उत्भन पुत्र को विशो नाम रख दे और एक हसे तरम जो उपन होता उसको बर्मान आम रख देते हैं वो रजोपन युक्त हो जा तो ये एक बर्मान्ड है ऐसा ऐसा एक बर्मान्ड है ऐसे ऐसे 21 बर्मान्ड का स्वामी ये काल है सरपुरुश ये देखिए ये काल के 21 बर्मान्ड ये सरपुरुश भी कहते हैं इस बर्माड ये देखा था पूरा ये समझो अब ये एक गैंद सी होगी गैंद तो इस इसने पांत बर्माडों का एक ग्रूप बना रखे ऐसे ऐसे चार महा बर्माड बना रखे इसमें बीस बर्माडों को रोका हुआ है और ये एकिस माँ इसने अलग से अपनी एक ग्राजधानी बना रखे इस परकार ये 21 बर्माड का स्वामी है और बर्माड विश्णू महिश जी तो केवल इन तीन लोगों में इस पाताल लोग पर इस परत्वी लोग पर और इस स्वरक लोग पर एक एक विभाग के स्वामी है रजगुन विभाग के बिर्माजी सत्गुन विभाग के विष्णुजी और तमगुन विभाग के सिवजी ये केवल एक बिर्माण में इन तीन लोकों पर एक एक विभाग के अधिपती हैं बस और ऐसे ऐसे 21 बर्मान्ट है इस काल के अब बर्मा विश्णों मेश की सतीथी से आप परीचित हो जाओगे ये पूरी सतीथी आप इससे समझेंगे तीनों भगवानों की ये देखिएगा सरप्रुष, अक्सरप्रुष और परम अक्सरप्रुष ये 21 बर्मान्ट हैं जो अभी आपने देखिए थे अब ये इस सतीथीम आगए हैं ये तो सरप्रुष यानि काल बर्म के हैं 21 बर्मान्ट और ये साथ संख बर्मान्ट है साथ संख बर्मान्ट ये अक्सरप्रुष के या परबर्म को होचा है अक्सरप्रुष को कवीर देव ए यह प्रमक्सर प्रम, प्रमक्सर प्रम है, यह सबU स्वामी यह प्रमक्सर प्रमॉपरम करने हैं, पूरा प्रमृ जचा अब यह थीर वग्वान स्मुझ्गाओं। सरपुरुस अक्सरपुरुस यह दंद कथा सुना रही है हमारे को इनको कैख है का नहीं बता गीता जी के लिए अब इसमें सफ़स्ट करिया है कि पंदर में अज्याय के 16 और 17 तीन परभू सफ़स्ट लिखे एक सरप्रुस ये 21 ब्रमान्ड का स्वामी है ये काल है जो गीता बोल रहा है स्री किर्श स्रमा प्रविस करके और अक्सरप्रुस ये ब्रब्रम है जो साथ संग ब्रमान्ड का स्वामी है और तीसरा जो परम अक्सरवरम है उत्तम पुर्षत वन्य परमा अत्माईती उधारते हैं यह देखेगा स्रीमत भगुत गीता अध्याय नंबर पंदरा का सलोक नंबर पंदरा का अब सलोक नंबर यह सोला पंदर में दैका सोला दिव इम पुर्शव लोके चरह चय अक्सरह एव चय सरवाणी भूतानी कटुस्त अक्सरह उचयते यही इन्ही परच्वी वाले लोक में दो परमात्मा सूपरसिध हैं एक सरपुर्ष और एक सरपुर्ष अक्सर पुरुष तो तना है, सर पुरुष यह संसारुपी वर्ष की एक मोटी डार है, दिवाव इमव पुरुष हो लोके सर अक्सर है, इन दोनों सर और अक्सर पुरुष के जो लोक हैं, यह दो बगवान हैं इस लोक में, और इनके और इनके जितने इनके अंतरगत स्परा आसलों के नहीं के अनुवाद के सुनाते हैं इस संसार में नास्वान और अविनासी भी ये दो परकार के पुरुष हैं परभू है दो परकार सुवामी है संपुन प्राणियों के सलीर तो नास्वान है और जीवात्मा अविनासी कहा जाता है अभी सातरमिं में कहा है उत्तम् पुरूशातु अन्या है पर्मात्मा इति उधार्त यह लोग तर्णम आवी से की भरती है अवेस्वर है उत्म पुरुष यानि सरिष्ट परमात्मा वास्टविक भगवान तो इन डोनों से इस सरपुरुष और अक्सर पुरुष से भी कोई अन्य है और है पंदर में का सतर मा सपुष्ट कर रहा है और उसको भगवान कहते हैं, वो परमात्मा कहलाता है ये लोग तरह मावेसे वरती जो तीनों लोग को परवेस करके सब का धार्ण पोशन करता है वो अवे इस वरे है वो अविनासी प्रमात्मा है अब अपने आत्मों ये सफष्ट हो गया कि गीता ग्यान दाता से अन्य और सुप्रीम पाउर है वो परमक्सर ब्रहन जो है वो तीनों लोग को में परवेस करके सब का धार्ण पोशन करता है वो मूल यानि जड़ उल्टा लटके वे संसार रुपी वरक्स के जो उपर जड़ है वो मूल रुपी परमात्मा है और वही पूजा के योग है उसी की पूजा करनी चाहिए अब फिर देखिएगा एक वे चीतर को आसानी से समझ माएगा ये पूरा संसार रुपी वरक्स देखो उपर को उर्दो मूलम अधै साखम उपर को मूल परमात्मा रुपी जड़ वाला और नीचे को तीन नुग रुपी साख़ा वाला गीता ग्यान दातान के वल इतना ही बता है उपर को तो जड़ है वो समझो पूरा प्रमात्मा है और नीचे तीन नुग रुपी साख़ा है इस बाकी के बारे में बता है कि इस पूरे रूप से जानकारी मैंनी जानता तत्व दर्सी संथ बताएंगे और गीता जी दहरम वर पंदरा के सलोक नमर एक में कहा कि इस सारे भी भागों को इस पूरे संसार रूपी वर्क्स के सभी भाग बता देगा सहवेद वित वो तत्व दर्सी संथ है परमेश्वर कबीर जी स्विम्न आकर के सथ सो वर्स पहले हमें बता कर गए थे कबीर अकसर परुष एक पेड़ है निरंदन इस सर परुष को काल निरंदन भी कहते हैं यो काल निरंदन वाकी दार और तिन्नो देवा साखा है पातरों सलसा इस परमे इश्वर ने श्रस्वर पहले ये ग्यान हमें दे रखा था जिस आधार से पुवितर गीता जी भी सम्झ में आ रही है और पुवितर गीता जी ने भी इसको सेकंड कर दिया परमाणित कर दिया कि तीन परमात्मा सर परुस ये अक्सर प्रुष ये पर्म अक्सर प्रुष ये पर्म अक्सर प्रुष अपने आत्मों परसंग चल रहा है कि गीता ग्यान दाता ये ब्रम है ये ब्रमा विश्णू महेश से अन्य है गीता ग्यान श्रीकर्शन नहीं दे रहे है श्रीकर्शन में प्रवेश करका है ये ब्र जनता भर्म में पढ़ जाते हैं, सादक के विष्णु सतोगन विष्णु भगवान ही पूर्ण परमात्मा है, लेकिन ये होता है काल, अब देखिए विष्णु पराण में एक और परमान देते हैं, श्री विष्णु पराण, गीता प्रैस गुर्व कुर्शे परकासित, इस हे बर्मन, बर्मा विष्णु और सीवे, बर्म की परधान शक्तिया है, उसे नियोन देवगण है, यानि बर्मा विष्णु सीव से बर्मा अलग है, ये काल है, बर्मा विष्णु में इसका पिता है, अब परसंग ये चल रहा है, कि जो कर्शन कर्शन अरे अरे, राद दे यह कोई भी मंतर इस जैसे गीता जिद्धा नंबर आठ के सलोक नंबर 13 में गीता ग्यान दाता यह ब्रहम श्रीकर्शन में प्रवेश करके बोल रहा है मुझ ब्रहम का एक ओम अक्सर है यह एक ओम अक्सर है और इसका उचारन करके सिमन करता हुआ यह परियाती तजन देहं सेयाती परमाम गतिम मेरी मेरे से यानि ब्रहम से ओम नाम के जाब से मिलने वाली गति जो ब्रहम लोग है वो इस से प्राप्त होगी आपको बता दिया अज़ धैनमर आठ गीता जी के मंतर सोडा में सबस्ट किया है कि ब्रहम लोग प्रियंत भी प्राणी सभी जनम वर्तु में आते हैं पुर्णा वर्ति में यानि इसलिए गीता जी धैनमर साथ के सलोक नमर ठारा में अज्धाय नमर 18 के सलोक बैसिट में गीता ग्यान दाता किसी अन्य प्रमात्मा की साधना करने को जोर दे रहा है और कह रहा है कि उसकी साधना करने से ही तरह प्रमगती होगी पूर्न मोक्स होगा फिर जनम मर्चुक कभी नहीं होगी अब गीता ग्यान दाता आठ में जाय के पर्थम सलोक में अरजुन ने जो परसन किया कि आप जिन साथ में जाय के गीता जी के 29 मंतर में सलोक में कहा है कि उस्ततबर्म को जान कर सारे दात्म को जान कर पूरे कर्म से परिचित होकर परानी केवल जरा और मरन से बुढ़ापे और मर्तू से छोटने का प्रियतन करता है तो आठ में जाए के पर्थम मंतर में अर्दुन ने पूछा किम तद्वर्म उसका उतर गया तीसरे सलोक में गीता ग्यान दाता ना कि वो परम अक्सर ब्रम है वो जड़ रुपी भगवान है उसी की पूजा करने से कभी दर नमर तू नहीं होगा अब गीता जिद्धा नमर आठ के सलोक नमर पांच और साथ में गीता ग्यान दाता कहता है अपनी साधना के मेरी साधना कर मेरी भक्ती कर मुझे ही प्राप्त होगा तो युद भी कर और मेरी सर्ण में रहना है तो मेरा ओम नम है और मेरी भक्ती कर फिर गीता जिद्धा जिद्धा नमर आठ के सलोक नमर आठ नो दस में उस परम अक्सर ब्रम की साधना के विसे हम बताया है कि उसकी साधना करनी है वो प्रम अक्सर ब्रम है दिव पुरुष है उसकी साधना करने वाला प्राणी उस प्रमेश्वर के पास दिला जाता है और उसका क्या मंत्र है गीता जिद्धाय नमर 17 के सलोक नमर 23 में का है ओम तत सत इती निर्दे से ब्रमने तिर्विद समरता है ब्रमने माने सचीदानंद धन ब्रम का तिर्विद माने तीन प्रकार से सिमन करने का इस ओम तत सत इस तीन मंत्र के जापका निर्देस है निर्देस माने नथिंग ऐल्स और कोई मंतर नहीं है अब यहाँ ओम तो बिरम का सरपुरुष का मंतर ही तो अंडर्स्टूट है इसने कलियर कर रख है और तत यह अक्सर पुरुष का और सत है यह परमक्सर पुरुष का परमक्सर बिरम का तत यह गुप्त है संकेतिक है और सत भी संकेतिक है ओम डिक ओपन सारोजनीक है इसलिए गीता ग्यान दाता ने ऑप्सन छोड़ रखा है चौथे जाएके 34 में सलोक में कि उस ग्यान को जो चौथे जाएके 32 में सलोक में बरमने मुखे सचीधा नंद घन बरम के मुखे जो उचारित ग्यान है परमातमान स्वम आकर बोला हुआ कबीर वानी में जो ग्यान है उस ग्यान को तु तत्वदर्शी संतों के पास जाकर समझे तत्वदर्शी संत उस परमातम तत्व का तुझे ग्यान बताएंगे तो ये तीन मंतर के जाफ का जो कोड़ वर्ड है ओम को छोड़ करता तोर सथ ये कोड़ वर्ड है ये गुप्त संकेतिक सबत है ये दास बताएगा इस दास के तरिक 21 बर्मान्ड में आज किसी के पास ये राज नहीं है परमाश्वर कबीर देव ने पूर्ण परमेश्वर ने परमाश्वर ने परमाश्वर बर्म ने इस दास को ये ग्यान दिया हुआ है और ये मंतर दिये है तो यहां बताया कि उस परमाश्वर बर्म की साधना करने से पूर्ण मोक्स होगा और फिर जनम मर्टों कभी नहीं होगी उसका तीन मंतर के जाप का नर्देश है उसको पाने का उसकी प्राप्ती का मंतर है यह यानि इस साधना से वो मिलेगा ओम ब्रहम का जाप है और तत यह सांकेती के यह अक्सर पुरुस यानि अक्सर ब्रहम का और सती भी सांकेती के परमक्सर भ्रहम का उस परमक्सर पुरुषका है तीन परकार से इनकी साधना होती है तिर्विद समरता है तीन परकार से इसका सिमन होता है अपने आत्मों आप आसानी से समझ लोगे कि ये संद कहां खड़े हैं आपको ये कहां डुबो रहे हैं जो हरे कर्षन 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 हरे हरे राधे राधे शाम मिला दे ओम नमा श्वाय ओम भगवते वासु देव नमा ये सारे दंत कताएं हैं इनके पास किसी के पास भी तत्वग्यान नहीं और मौक्ष मारक नहीं है महराज जी यहाँ एक बात आपसे और जाना चाहेंगे कि तीर्थ वरत तरपन एवं श्राद निकालने से कोई लाब है या नहीं गीता के अनुसार लब निश्चित है लेकिन बात वही है यही हमारा भाव है तो तीर्थ में जाने का लाब है तीर्थ क्या है जान स्वेम परमात्मा या परमात्मा को कोई क्रपा पात्र भक्त उसकी तपाई से लिए वही तीर्थ वने तो ये थे स्वामी ज्याननंजी के विचार और आएए अब जानते हैं जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के विचार डंडवतम गोबिंद गुरु बंदू अविजन सोए पहले बहे परणाम तिन नमोज आगे वोए किसी ने परसन किया इस स्रीकर्शन भगत से के तीर्थ वर्थ तरपण सराद निकालने से कोई लाब है या नहीं आप ये उतर देते हैं कि यदि सर्दा से आप तीर्थ पर जाते हो तापको पूरन लाब मिलेगा अपन्यात्माओं पहले तीर्थ की परिवासा नहीं जानती है लोग अपन्यात्माओं तीर्थ क्या है जैसे किसी सथान पर किसी सादक न अपने साधना की और साधना करके वो जिस भी लोक में जाना था वहाँ चला गया अब उस सथान को देखने कोई जाव है तो उसको क्या लाभ होगा उसी साधक की तरह बैठ कर या जैसे भी उसे ने साधना की वो किसी भी सथान पर आप कीजिये तब आपको लाभ होगा उस तीर्थ पढर जाने से कोई लाभ ने होगा जैसे एक अमाम दस्ता होता है लोहे का उखल सा डेड़ एक फुट सुवा फुट उचा आठ नो इंच राउंड में यानि गोल होता है चोड़ा उसका ब्यास होता है और एक मुशल सा होता छोटा डेड़ा जैसे किसी ने हवन सामगरी कुटी उस अमाम दस्ते में और उसने कुट के वा सारी सामगरी कती निकाल लिए पूछ के दो दिया और वो अमाम दस्ता किसी का मांग कर ला रखे था उसने दो मांज के अमाम दस्ते को जिसका लाया था वा पे स्टेजिया और अपनी सामगरी निकाल लिए अब उस अमाम दस्ते में से महक आ रही है थोड़ी थोड़ी अब घरवाले सदस्ते उसको सूंग रही हैं देख रहे हैं कि हाँ हाँ बड़ी आची महक आ रही है तो उस से कुछ दिन वह महक भी खतम हो गई तो ऐसे ये तीरत जानो ये अमाम दस्ता तो तीरत जानो और जो सादक उसमें अपनी राम नाम की भगती रूपी सामगरी को कूट कर माज दो के साथ लेकर चला गया अब वहां जाने से क्या महसूस होता है तालाव किया दरिया के किनारे जलू पलब दोने से सादक साधना किया करते थी और एक पेड़ के नीचे वो बैठ जाते थी तो उस अथान पर जाने से ये एकदम आत्मा में प्रेरना होती है कि भगती करनी चाहिए लेकिन उसके देखने मातर से वहां जाने मातर से उस जाने वाले तिर्थ यातरी को कुछ भी लाब नहीं होगा केवल पाप इकठे होंगे कि वहां से वहां तक गए जितने भी उसने कदम रखे वो प्राणी मारे शुक्सम जीव मरे वो उसके बैड अकाउंट में लिखती जाएंगे पापों में लिखे जाएंगे और तीर्थ पर जाने से उसको कोई लाब नहीं होगा यह विर्थ है अब जैसे अमरनाथ की स्थापना कैसे होगी बगवान सिव जी ने पारबती जी को नाम दिया था विधी बताई थी उस एकांट सथान पर बैठके अब पारबती जी ने उस मंतर की साधना की उसका लाब उठाया वहां तो नाम लिया उसके बाद फिर अपने गर पर बैठके साधना की अब इसी परकार वही मंतर देने वाला कोई संत मिला है वो कहीं भी मिल जा आपको बरवाला में मिलेगा आपको तो आपके लिए यह बरवाला आसरम अमरनाथ हो गया और उस अमरनाथ पर जहां पारबदी जी को मंतर मिला था वहां जाने से आपको कोई लाब ने अपको कोई एक बड़िए लाब चस्ते लाब इसेज़ हो जासरम अमरनाथ हो आपको